दोस्तो चाहे बच्चे हो या बूड़े हर किसी गुड़ बहुत पसंद होता है और शायद आपको भी गुड़ खाना अच्छा लगता होगा हमारी घर में भी गुड़ का बहुत उप्योग होता है कई बार तो इसके विना खाना भी अच्छा नहीं लगता है दोस्तो सर्दियों में लेकिन गुड अपने फायदों को 100 गुना बढ़ा देता है सच बताएं तो सर्दियों में गुड खाने का अपना अलगी मजा होता है इसका स्वाद कई लोगों को तो चॉकलेट जैसा लगता है इसमें कई प्रकार के जरूरी पोश्टिक तत्व होते हैं जो शरीर को उजबरदान करते हैं आज के वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं गुड खाने के लाब और इसकी पूरी जानकारी और कैसे आप फायदा प्राप्त कर सकते हैं तो चलिए दोस्तों सर्दियों में गुड खाने के फायदों के वारे में जान लेते हैं सर्दियों में गुड खाने से शरीर की जो प्रतिरक्षा प्रणाली है वो स्वस्थ और मजबूत हो जाती है ताजा बने होए गुड़ को खाने से शरीर जो है सर्दी, खासी, गले के दर्द से बचा रहता है गुड़ में कैलोरी की मात्रा होती है जिसके कारण इसको सर्दियों में खाने से शरीर को अधिक सदिक कैलोरी प्राप्त होती है जिससे शरीर में गर्मी बनी रहती है इसमें आइरन होता है, फासफोरस होता है, मेगनीशियम, जिंक, सेलेनियम और अन एंटी आकसाइड आपको मिलते हैं चलो, फाइदे जानते हैं, सर्दी खांसी से रहत देता है जैसे कि हम आपको बता ही चुके हैं, कि सर्दी में गुड़ खाने से सरीर को बहुत सारे लाब मिलते हैं सर्दी के महीने में गुड़ खाने से शरीर तंद्रुस तहता है, सर्दी खांसी जुकाम नहीं लगता है शीतरतू में गुड़ खाने से गले को राहत मिलती है साथ ही अन्य कई प्रकार के श्वसंत अंतर से चुड़े रोग दूर हो जाते हैं अस्थमा के रोग्यों के लिए गुड़ बहुत लाग्डायक होता है नियमित रूप से इसका सेवन करने से अस्थमा की शिकायत कम होती है अगला है जोड़ों के दर्द को कम करता है गुड़ अगर आपकी उम्र थोड़ी ज्यादा है और घुटनों या अन्य जोड़ों में दर्द है तो आपको गुड़ का सेवन करना चाहिए गुड़ जोड़ों में होने वाले दर्द को कम करता है और साथ ही हड्डियों और मास पेशियों को मजबूत बनाता है आप कई प्रकार से गुड़ का सेवन कर सकते हैं अगर आप चाहें तो गुड़ को दूद में मिला कर भी पी सकते हैं या फिर आप गुड़ सीधे भी खा सकते हैं और्थराइटिस और गाउट के रोगियों के लिए ये बहुत लाबदाई है अगला है हाजमा को बेहतरीन बनाने के लिए आज के आधुनिक युग में ज्यादातर जगों में मश्यूनों ने अपनी जगे बना लिये और इसी कारण लोगों को काम बहुत ही आसान भी हो गया है और कम भी हो गया है इसके कारण ज़्यादातर लोग अपने दफ्तरों में बैट कर ही काम करते हैं ऐसे में ज़्यादा बैटने से ऐसीडिटी और बधजमी की समस्याएं बहुत ज़्यादा हो चुकी हैं ऐसे में अगर आप प्रती दिन गुड़ का सेवन करते हैं तो आप प्राकर्तिक रूप से अपनी ऐसीडिटी को कम कर सकते हैं और पाचन तंत्र को मजगूत बना सकते हैं साथी गुड़ शरीर से विशयले तत्मों को बहार करता है और स्वास्त को बहतर बनाता है अगला है बजन बढ़ाने में जैसा कि हमने आपको बताया कि गुड़ भी चीनी की तरह हाई कैलोरी शरीर को देता है लेकिन अगर आप नियमें तरूप से गुड़ खाएंगे तो इससे आपका बजन बढ़ेगा गुड़ में ज्यादा मात्रा में पोटेशियम होता है जो शरीर में मेटाबॉलिजम को स्वस्त बनाये रगता है अगला है इर्दय रोगियों के लिए बहुत अच्छा है थोड़ अच्छे स्वास्त के लिए अच्छे इर्दय का होना बहुत जरूरी है घर्दे कमजोर होने पर कई प्रकार के जो रोग हैं हाट अटेक, हाट फैलिय और जैसे खत्रे बढ़ सकते हैं गुड़ खाने से शरीर की रत्वाई काएं अच्छे से कुलती हैं जिससे ब्लड प्रेशर सही प्रकार से काम करता है और शरीर सुस्त रहता है जिल लोगों का ब्लड प्रेशर कम है गुड़ में पोटेशियम होने के कारण इसके नियम तो प्योग से अपना ब्लड प्रेशर संतुलित कर सकते हैं अगला है फैंफणों के लिए लाबदायक है सरदी, जुकाम, कफ और अन्य प्रकार की समस्यां अगर होती हैं और फैंफणों से जुड़े कोई भी रोग है और अगर आप बार बार दवाईयां खा रहे हैं इंजेक्शन से भी कम नहीं हो पा रहा है ये रोग तो कुछ दिन के लिए हमारी मानने आप गुड़ खाएं शोर्द करता मानते हैं कि गुड़ कई प्रकार के फैंफणों से जुड़े इंफ़ेक्शन और रोगों को बहुत तेजी से ठीक करने में मदद करता है तो इसलिए आप गुड़ जरूर खाईए अगला है शक्ति प्रदान करता है गुड़ में कार्वाइडरेट की अच्छी मात्रा होती है जो शरीर में जाने के बाद शरीर को उर्ज़ा प्रदान करती है और हमेशा आपके मन को इसफूरती प्रदान करती है एक चीज का हमेशा ध्यान रखें कि चीनी की तरह ही डाइविटीज के रोगियों के लिए गुड सही नहीं है क्योंकि इसमें कार्वाइडरेट और कैलोरीज की मात्रा अधिक होती है तो डाइविटीज के लोग इससे परेच करें अगला है एनीमिया या खून की कमी नहीं होने देता है ना सिर्फ महिलाओं में बलकि हर किसी को एनीमिया की शिकायत हो सकती है पोश्टिक्ता और आइरन योगत भोजन ना करने पर ज्यादा तर एनीमिया जैसे मुशिल से लोगों को दोचार होना पड़ता है गुड में आइरन की मात्रा बहुत अच्छी होती है जिसके कारण ये शरीर को ज्यादा से ज्यादा हीमोगलोबिन की मात्रा परदान करता है इसमें आइरेन के साथ फॉलेट की मात्रा भी अच्छी होती है जो शरीर को ज्यादा से ज्यादा आरवीसी बनाने में मदद करती है इसलिए अनिमिया से जुड़े रोगियों को गुड़ का सेवन करना चाहिए अगला है मूत्र प्रणाली में आराम देता है जिन लोगों को पिशाप करते समय जलन या दर्द की शिकाइद होती है बार बार होती है तो वो गुड़ खाकर मूत्र नली या उससे जुड़ी मुश्किलों को दूर कर सकते हैं इसके लिए गर्मा गर्म दूद के साथ गुड़ मिला कर पियां और अपने मूत्र प्रणाली से जुड़े रोगों को तूर करें अगला है योन समस्याओं को तूर करने में जिन पुर्षों को योन समस्याएं हैं, वो गुड की मदद से अपने योन अंगों को मज़ूद बना सकते हैं, इसके लिए प्रती दिन गुड और आवले का पाउडर मिला कर थोड़ा थोड़ा खाएं। अगला है हिचकी दूर करने में, कई बार ऐसी डिटी होने के कारण पेट में गड़वड पैदा हो जाती है जिसे हिचकी आने लगती है, हिचकी को बंद करने के लिए गुड के साथ अद्रक का पाउडर मिला कर गुर्गुरे पानी के साथ पीएं, आपकी हिचकी खत्म हो जा साथ अच्छा पॉस्टिक आखर भी बहुत जरूरी होता है, गुड का सेवन करने से तवचा के लिए जरूरी बिटामिन और मिनरल मिलते हैं, गुड खाने से चेहरे के पिमपल दूर होते हैं और काले धब्बे मिलते हैं, अच्छे सुन्दर चेहरे के लिए बीच बीच मे गुड खाते रहें